Hello traders and welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ एक ऐसा स्टॉक शेयर करने वाला हूं जिसका प्राइस अभी ऑलमोस्ट 51 रुपीस चल रहा है और इसके टारगेट्स बहुत बड़े-बड़े तक हैं और इसने अपना जो ऑल टाइम हाई बनाया था that is around 818 rupees. तो यानी कि बहुत ज़्यादा अपसाइड मोमेंटम इसमें पॉसिबल है। तो मैं इसको टेक्निकल बेसिस पे बहुत अच्छा चार्ट पैटर्न इसमें समझ में आ रहा है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ में ये मेरा जो एनालिसिस मैंने किया है वो शेयर किया जाए। और इस पे अपसाइड मोमेंटम भी पॉसिबिलिटी यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही है कि बहुत अच्छे टारगेट्स हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कौन सा है हमारा stock. So the stock name is Dhani services और धनी सर्विसेज लिमिटेड रिसेंटली काफ़ी मोमेंटम दिया तो उस वजह से न्यूज़ में भी है। स्टॉक जो है वो लिस्ट हुआ था बैक एंड डायरेक्टली, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम हो गया इस बात को। तो धनी सर्विसेज लिमिटेड 2008 में लिस्ट हुआ था और 2008 में जैसा कि हम सभी को पता है फाइनेंशियल क्राइसिस जो आए थे, जो लेहमान एंड ब्रदर्स बैंक का जो बहुत सारी उसकी डीप स्टोरी है, तो उसके बाद से आप देखोगे तो ये क्रैश होता गया, राइट। उसके बाद से इसने अपना 2012 में ऑलमोस्ट पाँच रुपये का लो बनाया और पाँच रुपये लो बनाने के बाद ठीक अगले छः साल में स्टॉक प्राइस पाँच रुपये से सीधा साढ़े आठ सौ रुपये तक भी गया है। That is insane returns, insane returns. लेकिन उसके बाद से अगेन ये अभी थोड़ा सा करेक्शन मोड में है, साइडवेज में अभी चलता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, अगर हम इसका सबसे लो देखें तो that is around five rupees और हाई देखें तो that is around eight one one. तो सोलह हज़ार एक सौ तिरपन परसेंट का रिटर्न धनी सर्विसेज लिमिटेड ने दिया हुआ था ऑलमोस्ट छः साल में। बट अभी अब क्या बात करेंगे, अभी हम बात करेंगे कि अब इसमें क्या कोई फ्यूचर दिखाई दे रहा है या फिर कोई चीज़ इसमें हम ऐसे क्या कर सकते हैं। तो देखो, हम डेली टाइम फ्रेम पे अगर चलते हैं तो डेली टाइम फ्रेम को आपके लगेगा साइडवेज में ट्रेवल कर रहा है, not a big deal. Weekly time frame पे जब हम जाते हैं तो वीकली टाइम फ्रेम पे आप क्या देखोगे कि एक kind of a breakout pattern हम इसके जो रेजिस्टेंस लेवल्स हैं, if we conduct this as its resistance levels, इस पर्टिकुलर जोन से, इस पर्टिकुलर जोन से देखें तो हमें क्या दिखेगा, उतना कंफर्म देखो क्या है ना कि स्टॉक प्राइस कम रहता है जब penny stock kind of a thing होती है तो इसमें बहुत कम ऐसा हमें होता है कि प्रॉपर सपोर्ट्स बनते हुए दिखाई दें या फिर प्रॉपर रेजिस्टेंसेस। अब जैसे यहाँ पे इसका एक रेजिस्टेंस जोन बनता हुआ दिखाई दिया, सेकंड यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दिया, फिर थर्ड आप देखोगे तो यहाँ पे अभी ब्रेकआउट दिख रहा है और वॉल्यूम्स भी अच्छी हैं। तो वॉल्यूम्स के बेसिस पे, इस ब्रेकआउट के बेसिस पे, और ये जो साइडवेज में ट्रेवल कर रहा था, तो ये जो साइडवेज में ट्रेवल कर रहा था, तो अब यहाँ से एक अपसाइड मोमेंटम ये दे सकता है। Possibilities are very high, that's why I am I am sharing this study with you guys. Okay, अगर हम थोड़ा सा इसका फंडामेंटल बेसिस पे देखें तो company is in loss, it is in deep loss. 2020 में ज़रूर प्रॉफिट था बट उसके बाद लॉसेस कंटिन्यूसली इंक्रीज होते जा रहे हैं। तो फंडामेंटल बेसिस पे I will not recommend और उतना स्टडी में अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन टेक्निकल बेस पे I will say कि आप अगर for example one lakh rupees if you have total amount of one lakh rupees, तो आप उसमें से तीन हज़ार से लेके पाँच हज़ार रुपये तक इन्वेस्ट कर सकते हो अच्छे रिटर्न्स के लिए। आप जो स्टार्टिंग में जो टारगेट्स यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि यार कौन-कौन से किस लेवल तक के टारगेट्स। तो आप 51 से लेके इवन अगर ये 80 रुपीज़ तक भी टच करता है तो that is around 56% returns, right. तो यहाँ पे आप सभी लोग के लिए एक गिफ्ट है मेरी तरफ से, जो है स्टॉक एज का प्रीमियम सर्विसेज आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे मिल जाती है, जो कि थ्री डबल नाइन वाला प्लान है जो आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है Stocks Trader टीम की तरफ से। आप डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करोगे तो ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और इस पे आपके जाको जाकर आपको व्यू प्लान पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
फिर आपके सामने न्यू पेज ओपन होगा जिसमें आपको सब्सक्राइब पर क्लिक कर देना है। सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा।
इसके बाद आपकी स्क्रीन के सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा एक पेज, उसमें आपको अपनी डिटेल्स फिलअप कर लेनी है और आपको एक कोड वहां पे टाइप कर देना है जो आपको अभी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, और साथ ही ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी आपको मिल जाएगा। कोड अप्लाई करने के बाद आपको यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे साइन अप करोगे तो आपके बैंक अकाउंट से फाइव रुपीज़ डिडक्ट होंगे जो कि इंस्टेंटली वापस आपके अकाउंट में डिपॉजिट भी कर दिए जाएंगे। और अगर आपको इन सब चीज़ों में कोई प्रॉब्लम्स फेस नज़र आती है तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कांटेक्ट भी कर सकते हो, स्टॉक एज टीम आपको पूरा सपोर्ट करेगी। एंड मेक श्योर गाइस कि आप इसका ज़रूर बेस्ट यूज़ करें बिकॉज फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक महीने के लिए है। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप इसका बेस्ट यूज़ आपने किया है, बहुत हेल्पफुल है, तो आप अपना प्लान रिन्यू भी यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो अभी जाके साइन अप करिए स्टॉक एज पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगी। So this is our first target कि यार हम एटलीस्ट इसको एट्टी रुपीज़ तक भी एक्सपेक्ट करते हैं तो that is around 56% returns. और अगर उसके बाद हम देखें तो next resistance zone it is directly on 168 levels, जो कि हो जाता है 228% ऑफ रिटर्न्स, यानी कि 228% के रिटर्न्स यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। द थिंग इज कि कंपनी बहुत अच्छा कर रही थी, बट रिसेंट इसके जो फाइनेंशियल ईयर्स हैं उसमें कंपनी ने बहुत इसका काम गड़बड़ हुआ है। अगर आप देखोगे 2012 से एक सौ पंचानवे करोड़ की सेल्स थी, फिर 191 इंक्रीज होती हुई दिखाई दे रही है हमें कंटिन्यूसली। आप देखो 2020 तक, 2020 तक कंपनी ने बहुत अच्छे तरीके से प्रॉफिट्स को यहाँ पे ग्रो किया है, अपने सेल्स को इंक्रीज किया है, ठीक है। इसके बाद नेट प्रॉफिट में भी कंपनी रही है, नेट प्रॉफिट भी कंपनी ने इवन 2020 तक जनरेट किया, लेकिन उसके बाद 2021 के बाद से 230 करोड़ का लॉस, फिर 860 का, फिर 481, फिर 487। तो ये रिसेंट ईयर्स में कुछ ना कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम्स थोड़ी सी हमें देखने के लिए मिली हुई है, ठीक है। और अगर हम थोड़ा सा शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखते हैं तो एफ आई आईज आपको इसमें 14%, मतलब दैट्स इंसेन, और थोड़ा सा सरप्राइजिंग भी है कि 14% के आसपास फॉरेन इंस्टीट्यूशनल्स हैं यहाँ पे, 30% प्रमोटर्स हैं, पब्लिक है इसमें 48%, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल्स 1% एंड अदर्स में आ जाते हैं फिर normal insurance and banks kind of a thing जो भी है, ठीक है। ये ड्यूटस ट्रस्ट अमेरिका लाइक जो भी आउटसाइड ऑफ इंडिया के फंड्स हैं तो वो 4.85% के आसपास दिखाई दे रहे हैं। Okay, so these are my technical analysis for study purpose. Capital का मैक्सिमम 3% से 5% डिप्लॉय करें, उससे ज़्यादा डिप्लॉय करने की ज़रूरत नहीं है because it's not that strong on the If we see on the fundamental basis, technical basis पे ज़रूर है। और ये देखो, ये जो टारगेट्स मैं बोल रहा हूँ कि ये जो रेजिस्टेंस जोन अब इसका बनता हुआ दिखाई देगा हमें वीकली टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस ले सकता है, दैट इज़ अराउंड, थोड़ा सा लेवल को हम नीचे करना पड़ेगा, वो आएगी लेवल निकल के अराउंड 135 के आसपास। तो दैट इज़ स्टिल 162% रिटर्न्स हैं और हम वॉल्यूम के बेस पे करेंगे। अब स्टॉप लॉस लगाने की बात है तो मैं स्टॉप लॉस बिल्कुल रिकमेंड करूंगा कि आप 39 रुपीज़ पे अपना स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखें। अगर 39 पे आ जाता है तो बिल्कुल एग्जिट कर देना, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको होल्ड करना ही है कि कभी ना कभी तो जाएगा। अगर फाइनेंशियल्स अच्छे नहीं हुए तो स्टॉक प्राइस कभी ऊपर नहीं जाएगा। By the way, stock broking ऐसा बिजनेस है जो एवरग्रीन बिजनेस है, बिकॉज अभी इंडिया में 4 करोड़ के आसपास कुछ ट्रेडर्स हैं जिसके डीमैट अकाउंट्स हैं, वो अभी जाके बहुत ज़्यादा इंक्रीज, अ, 4 करोड़ या फिर 14 करोड़, सॉरी 14 करोड़ के आसपास हैं। अभी ये जाके कितना और ज़्यादा इंक्रीज, अभी इसका टेन एक्स पोटेंशियल है अभी इंडिया में। तो ऐसा नहीं है कि, अ, बिजनेस बिल्कुल वैसा हो चुका है कि यार अभी इन्वेस्ट करने का मौका नहीं है, बिजनेस, अ, पुराना हो गया है। नो, अ, ट्रे-, अ, बिजनेस कभी भी इसका आउटलुक कर सकता है, आउट परफॉर्म कर सकता है। बस कंपटीशन थोड़ा सा ज़्यादा है, थोड़ा सा नहीं काफ़ी ज़्यादा है, तो कंपटीशन है जो जितना ज़्यादा चीप। अब फॉर एग्जांपल Zerodha ने भी हमने देखा, अगर आपकी एज 25 से नीचे है तो आपको फ्री डीमैट अकाउंट ओपन करने का ऑप्शन मिलता है, मीन्स आपको 200 रुपीज़ भी पे नहीं करना है। तो इस तरीके से बिकॉज दे नो कि कंपटीशन बढ़ रहा है, ग्रो ने ओवरटेक किया Zerodha को, सो दैट्स वाई थोड़ा सा उनका कहीं ना कहीं फोकस है कि यार सब लोग को यहाँ पे कहीं ना कहीं ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइंट्स चाहिए होते हैं। रेस्ट आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर डिस्कस कर लेना है कि आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, और आप अपने साइड से टेक्निकल एनालिसिस ज़रूर करना और फंडामेंटल भी, that you really want to go for it और not. Okay, so that's all guys, मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you for watching this video.